विधायक पद ले इस्तीफा दे के पहले Vistaar news executive editor Gyanendra Tiwari हा रायपुर लोकसभा सांसद बृजमोहन अग्रवाल ले खास गोठबात करें। आप मन सुनाओ।
Hello Brijmohan, hello Brijmohan, hello Brijmohan.
Hello Brijmohan कह रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं Gyanendra Tiwari और आप Vistaar News देख रहे हैं। अभी बृजमोहन जी हेलो बृजमोहन कह रहे हैं, ये भी इतने पुराने राजनेता हैं, इतने पुराने राजनेता हैं कि इन्होंने शुरुआत क्यों की है हेलो बृजमोहन से, इसके पीछे की एक बहुत बड़ी कहानी मैं बताने वाला हूं। Vistaar News में आपका बहुत बहुत स्वागत।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
माथे में पसीना है और लगभग 500 से 1000 लोगों को निपटा के आप बाहर से आ रहे हैं। निपटा के मतलब उनका अभिवादन स्वीकार करके, और लोगों को क्या भरोसा दे रहे हैं आप कि अब मैं मंत्री रहूंगा, अब मैं सांसद रहूंगा, या मैं सांसद रह के कभी मंत्री बन जाऊंगा? कुछ तो पूछ रहे होंगे, इतने समर्थक।
नहीं, मैं तो बृजमोहन हूँ और रायपुर की जनता का और छत्तीसगढ़ की जनता का मोहन भैया हूँ। मैं वही बृजमोहन रहूँगा, वही मोहन रहूँगा। सांसद, विधायक, मंत्री, ये सब तो आने जाने वाली चीज़ें हैं, परंतु लोगों का जो प्यार है, स्नेह है, आशीर्वाद है, अपनापन है, लगाव है, वो परमानेंट है और वही मेरी ताकत है।
नहीं तो आज अचानक से, आप तो कह रहे थे कि छः महीने तक मंत्री रह सकता हूँ, आज अचानक से विधायक पद से इस्तीफा देना, इसके पीछे की कहानी क्या है? लोग जानना चाहते हैं।
नहीं, मैं तो नहीं नहीं मैं तो नहीं नहीं आज भी अगर मुख्यमंत्री चाहेंगे तो छः महीने तक वो मंत्री मुझे रख सकते हैं।
पूरे प्रदेश में डैमेज कंट्रोल किए हैं आप,
आ, विधायक या सांसद में से दोनों कोई एक पद को छोड़ना ये बाध्यता है चौदह दिन की।
तो मुख्यमंत्री जी नहीं चाह रहे हैं क्या?
नहीं नहीं, विधायक पद से इस्तीफा दे रहे हैं, मंत्री पद से थोड़ी दे रहे हैं।
ये क्लियर कर दें भाई। देखिए, विधायक पद से इस्तीफा दे रहे हैं बृजमोहन जी, ये ब्रेकिंग है, मंत्री बने रहेंगे ये कहें हम?
नहीं नहीं, मंत्री तो मुख्यमंत्री जी जब तक चाहेंगे तब तक रहूंगा।
नहीं तो आ, आपकी उनसे बात तो हुई होगी ना कि कब तक रहना है कब तक नहीं रहना, इस संदर्भ में बात तो हुई होगी,
आ, बात हमारी रोज होती है, कल भी बात हुई है, परंतु उन्होंने अभी इस बारे में कुछ भी नहीं कहा है।
तो क्या माना जाए?
विधानसभा अध्यक्ष जी ने कहा है मुझे कि 21 जुलाई से विधानसभा का सत्र शुरू होना है, तो उसमें आपको शामिल होना है।
अच्छा ठीक है, चलिए। वो ये देखिए, अभी फंस गया हूं मैं, मैं फंस गया हूं अभी, बृजमोहन जी ने मुझे फंसा दिया है। मैं कोशिश करता हूं इस पूरे चक्रव्यूह से निकलने की। मैं ये जानना चाहता हूं आपसे कि जहां कहीं भी बीजेपी फंसती है या जहां कहीं भी बीजेपी फंसी, आपको इसलिए भेजा गया कि बृजमोहन अग्रवाल वो नेता हैं जो जा रहे हैं चुनाव जिता कर आएंगे और चिंतामणि महाराज को कांग्रेस से बीजेपी में शामिल करवा के आएंगे। लेकिन जब जब सरकार या सत्ता किसी के हाथ में रही, आप झगड़ा क्यों कर लेते हैं? आप इतने झगड़ालू क्यों हैं? RamanSingh जी पंद्रह साल सरकार में थे, आपकी कभी नहीं पटी उनसे, हमेशा आप झगड़ा करते रहे। उधर से भी आपको कहीं ना कहीं इशारा, आपका और उनका खुले तौर पर सब जानते थे कि भाई जब बहुत जमती नहीं है बृजमोहन भैया की।
देखिए, राजनीति में मनभेद हो सकते हैं, मतभेद नहीं होते हैं। हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, RamanSingh जी भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं और इसलिए मेरा तो आज भी उनके साथ में बहुत मधुर संबंध है और मधुर संबंध आगे भी बना रहेगा। मेरा झगड़ा किसी से नहीं है। पूरे देश में अगर 140 करोड़ लोग हैं तो कोई एक आध व्यक्ति होगा जिससे मेरी मनभेद मतभेद दोनों होंगे, परंतु मुझे लगता है एक लाख उनचालीस हजार करोड़ नौ सौ निन्यानवे लोगों से मेरे संबंध मधुर हैं।
तो RamanSingh जी से उनके कार्यकाल में आपके संबंध मधुर थे, ये माना जाए?
मधुर थे तभी तो मैं उनके कार्यकाल में 3 बार मंत्री रहा। अगर मधुर नहीं होता तो मैं मंत्री कैसे रहता?
नहीं, कुछ तो आपकी इंडिविजुअल कैपेसिटी भी है जो पूरा प्रदेश जानता है, जो देश भी जानता है, जो दूसरे प्रदेश के लोग भी जानते हैं। उड़ीसा शपथ ग्रहण समारोह में आप गए तो कई बड़े नेताओं ने आपसे कहा, आपके कद के बारे में कहा। इससे ज्यादा अगर विस्तार से बताने को आप इजाजत देंगे तो वो भी बता दूंगा मैं। कई मुख्यमंत्रियों ने आपसे कहा, बहुत अंदर की बात है।
तो ये सब तो व्यक्तिगत संबंध हैं। व्यक्तिगत संबंधों में लोगों की शुभेच्छा, लोगों का अपनापन, लोगों का लगाव, लोगों की व्यक्तिगत भावनाएं, परंतु जब हम किसी संगठन में काम करते हैं तो उस संगठन के जो निर्देश आदेश होते हैं उनको मानना होता है और उनको मानना चाहिए एक अच्छे कार्यकर्ता को। और मैं पिछले 40 साल से बीजेपी का कार्यकर्ता हूं, ऐसा कोई आदेश निर्देश नहीं है जो बीजेपी का हो जिसे मैंने नहीं माना हो।
बृजमोहन जी, मेरा एक सवाल ये भी है कि जो आपने शुभे-, शुभेच्छा की बात की, बहुत बड़े-बड़े नेताओं की इच्छा है ये, बहुत बड़े-बड़े नेताओं की इच्छा है। जो मैं अंदर की बात बता रहा हूँ, जो अंदर खाने मुझे पता चली कि आप मंत्रिमंडल में साथी बने और आप इतने बार यहाँ पर सांसद, इतने बार विधायक रहे, इतने बड़े कद के नेता हैं और छत्तीसगढ़ में आप जैसे नेता का प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, बहुत बड़े-बड़े लोगों की मंशा है।
जाहि विधि राखे राम ताहि विधि रहिए। मैं कर्म के साथ साथ में भाग्य के ऊपर में भी विश्वास करता हूं और इसलिए मैं ये मानता हूं, हमारे एक, अ, संगठन मंत्री, हमारे गुरु, राजनीतिक गुरु हुआ करते थे गोविंद सारंग जी, उनके दरवाजे पर लिखा हुआ होता था कि समय से पहले और किस्मत से ज़्यादा किसी को कुछ नहीं मिलता। जब हम लोग नाराज होकर उनके पास जाते थे तो उसको पढ़वा देते थे कि इसको पढ़ लो, और आज भी हम उस लोकोक्ति के ऊपर में उसको मानते हैं।
लेकिन प्रदेश में जब व्यक्ति मंत्री होता है बृजमोहन जी, और किसी विभाग की जिम्मेदारी होती है, आप इतने साल तक मंत्री रहे हैं, अलग-अलग तरह के लोग आते हैं, अलग-अलग तरह की उम्मीद लेकर आते हैं, जैसे मंत्री पद नहीं रहेगा, अ, वैसे अभी तो आप ये कह रहे हैं कि रहेगा, तो फिर ये उम्मीद लेकर लेकर आएंगे तो कहाँ आप?
उसमें मुझे चिंता नहीं है, क्योंकि पूरा देश, पूरा प्रदेश पूरे मंत्री जानते हैं कि बृजमोहन कोई भी काम अपने व्यक्तिगत हितों के लिए नहीं करता है, जनहित के लिए करता है और इसलिए जनहित के कामों को कोई भी नकार नहीं सकता, हम ठोक कर उन कामों को करवा सकते हैं।
ये जो मौजूदा सरकार चल रही है अभी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी हों या फिर बाकी मंत्रिमंडल के साथी, अभी कुछ दिन पहले श्याम बिहारी जी भी मेरे दफ्तर आए थे तो मैंने उनसे पूछा था कि इतने बड़े बड़े कद के नेता हैं जो मंत्री नहीं बने हैं, उनसे कैसे तालमेल है, ये सब आपसे मार्गदर्शन लेते हैं जितने मंत्रिमंडल के नए साथी बने हैं, ये सब पूछते हैं कि बृजमोहन भैया बताइए कि आप इतने बड़े कद के नेता, लगातार जीतने वाले नेता, रायपुर से लग, रिकॉर्ड मतों से जीते हैं, इसके पीछे का कौन सा जादू है, ये सब आपसे पूछते हैं कुछ?
लगातार जब हाँ लगातार पूछते हैं। मेरे पास तो लगभग सभी विधायक आते हैं कि भैया आप आठ बार जीते हो, जरा हमको भी बताओ ये गुर कि कैसे आप आठ बार जीते हो। तो मैं उनको कहता हूँ कि पद और प्रतिष्ठा आने जाने वाली चीज़ है, संबंध जो होते हैं वो जिंदगी भर के होते हैं, इसलिए संबंध बनाओ, पद और प्रतिष्ठा के पीछे मत भागो।
कांग्रेस के नेता इन दिनों आपको लेकर बड़े मुखर हैं और कवासी लखमा तो बहुत कुछ बोल रहे हैं कि आप शेर हुआ करते थे। अब कवासी लखमा आपके मित्र भी हैं, आप विधानसभा में बहुत मौज मस्ती करते थे, मैं देखा हूं, तो आप ये मत कहिएगा अब लखमा के सवाल का कौन जवाब दे। वो कह रहे हैं शेर हुआ करते थे। बताइए विष्णुदेव सरकार और बीजेपी की सरकार और केंद्रीय नेतृत्व ने बृजमोहन जी को कहीं का नहीं छोड़ा, उनको क्या जवाब देंगे?
अगर वो मुझे शेर मानते हैं तो वो ये मानकर चले कि उनका मित्र अभी भी शेर है और आगे भी शेर रहेगा।
कवासी लखमा के सवाल पर इतना संक्षिप्त जवाब, कुछ संदेश मैसेज ही दे दीजिए कवासी लखमा को।
मैंने दे दिया कवासी लखमा को संदेश कि तुम्हारा मित्र कमजोर नहीं होगा, वो शेर है और रहेगा।
हाँ, अच्छा, इसके अलावा शिव डहरिया ने आज एक बहुत बड़ा बयान दे दिया है। वो ये कह रहे हैं कि बृजमोहन जी के लिए कांग्रेस का रास्ता खुला हुआ है, वो आए और जो चाहे वो पद ले लें, हालांकि उनके पास कुछ नहीं है अभी, वो अपना चुनाव भी हार गए। इस, इस तरह के ऑफर को क्या कहेंगे आप?
ऐसा है,
क्योंकि प्रदेश की जनता पता है क्या सोच रही है कि बृजमोहन जी कहीं 15-20 विधायक लेकर चले तो नहीं जाएंगे। देखिए, राजनीतिक गलियारों में चर्चा तो हर तरह की होती है और मुझे लगता है विस्तार से, आपसे बेहतर विस्तार में कौन बताएगा।
देखिए, हम लोग हम लोग हम लोग रामायण से सीख चुके हैं कि मृग मारीचिका में कभी फंसना नहीं चाहिए।
ये बाईपास कर रहे हैं आप, सवालों का जवाब नहीं दे रहे हैं ठीक ठाक से, मतलब आप ये, ये ऐसा है कि मैं ही नहीं समझ पा रहा हूं, थोड़ा विस्तार दीजिए, विस्तार ले।
नहीं, रामायण के बारे में और रामायण की लोकोक्तियों के बारे में, कहावतों के बारे में पूरे देश की जनता समझती है और इसलिए मैंने जो कुछ कहा है वो पूरे देश की जनता समझेगी।
छत्तीसगढ़ की जनता को समझाइए कि जो ऑफर मिल रहा है।
छत्तीसगढ़ की जनता नहीं नहीं, छत्तीसगढ़ की जनता तो प्रभु राम के और नजदीक है, रामायण के और नजदीक है, वो तो यहाँ के भांजे हैं।
माँ कौशल्या की जन्मभूमि है, राम वनगमन मार्ग है, गांव-गांव में नवोदय रामायण होती है, तो छत्तीसगढ़ के लोग तो रामायण के लोकोक्तियों को और नजदीक से समझते हैं।
ये तो पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल रामायण महोत्सव करवा रहे थे और कौशल्या का जिक्र कर रहे थे, आप उस लाइन में तो नहीं जा रहे हैं?
मैं उस लाइन में नहीं जा रहा हूं, वो तो कालनेमी का, ताड़का का रूप धारण करके कर रहे थे। लोग हमको तो जानते हैं कि हम धर्म प्रेमी हैं।
धर्म प्रेमी हैं आप। तो ये बताइए कि अब बृजमोहन अग्रवाल को ये पूरा प्रदेश किस रूप में स्वीकार कीजिए? एकदम राजनीतिक बयानबाजी मत करिएगा बृजमोहन जी, आप, आप, आपके एक बयान ने खलबली मचा दी यहां से लेकर दिल्ली तक।
मैंने
कम से कम Vistaar News में आप आए थे इसके उद्घाटन में, इतना विस्तार दे दीजिए कि बृजमोहन अग्रवाल, जैसे मान लीजिए अब कहीं उपचुनाव होगा तो बृजमोहन अग्रवाल किस कद के तहत वहां जाएंगे, बृजमोहन अग्रवाल अब प्रदेश की जनता को किस रूप में मिलेंगे, ये तो बता दीजिए, थोड़ा साफ कीजिए।
मैंने मैंने पहले मैं पहले मैं प्रदेश का नेता था, एक विधायक था, assembly member of legislation assembly था। अब मैं लोकसभा का संसद हूं, अब मैं देश का प्रतिनिधित्व कर रहा हूं, तो इसलिए मेरे कद में कोई कमी नहीं है। मैं तो अब देश के नेता के रूप में लोगों के बीच में जाऊंगा और जो लोगों का अपनत्व है, प्यार है, प्रेम है, स्नेह है, और बृजमोहन उसके नाते उनके बीच में जाएगा।
छत्तीसगढ़ की जनता आपको ज्यादा पसंद है या देश की जनता आपको ज्यादा पसंद है?
पहले देश फिर प्रदेश,
लेकिन प्रदेश ने आपको देश तक पहुंचाया है, पहले प्रदेश या देश?
तो इसलिए प्रदेश के नहीं, पहले देश फिर प्रदेश। और प्रदेश की जनता को कभी ये महसूस नहीं होगा कि उनका बृजमोहन, उनका मोहन उनसे दूर हुआ है।
तो कैसे सामंजस्य बिठाएंगे अब इन सब लोगों के साथ आप?
अब मुझे सामंजस्य बैठाना आता है, मैं पूरा सामंजस्य मैंने इतने सालों से बैठाया है। आज देश की संसद में सौ से ज़्यादा सांसद मेरे मित्र हैं। जब मेरा समन्वय है तभी तो मित्र हैं। आज मंत्रिमंडल में आधे से ज़्यादा जो मंत्री हैं वो मेरे मित्र हैं, इसलिए सामंजस्य बैठाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं।
तोखन साहू आपके मित्र हैं?
सो तोखन साहू तो अगर मैं कहूँगा तो मेरे छोटे भाई हैं, वो मेरे साथ विधायक रहे हैं। जब मैं राज्य, जब मैं कैबिनेट मंत्री था तो मेरे साथ में वो संसदीय सचिव रहे हैं, तो वो तो मेरे छोटे भाई हैं।
नहीं, चलिए अब आपके इससे हट जाता हूं मैं, आपको जाना भी है, आपकी तरफ से कोई सवाल नहीं पूछता। जनता की भी तो इच्छा थी ना बृजमोहन जी, आप रायपुर में इतने साल तक प्रतिनिधित्व किए, प्रदेश में आपका एक कद है, जनता की भी तो इच्छा थी कि भाई आप अगर गए हैं वहां से, यहां नाम चला रहे थे लोग कि अगर यहां से कोई मंत्री बनेगा तो एक ही नाम है, उनका नाम है बृजमोहन अग्रवाल।
तो यही तो मेरी ताकत है कि जनता हमेशा मेरे बारे में अच्छा सोचती है, बड़ा सोचती है, और यही मेरी सबसे बड़ी ताकत है। और उसी ताकत के दम पर आज मैं चालीस सालों से राजनीति में हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद, आप इतने अच्छे सवालों का जवाब आपने दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएं भी।
चलो चलो।